नम्सकार, मॉम्स केचन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मुलायम, फूली फूली चावल की रोटी सबसे पहले एक पैन में एक कप पानी डाल के उबाल ले पानी उबलने पे स्वाद अनुसार नमक डाल ले अब इसमें हम एक कटोरी चावल का आटा डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब पूरा पानी जासब हो जाए तब गैस बन कर ले अब इसको खुले बरतन में डाल के अच्छे से मल ले ख्याल रखे अभी यह गरम है जब यह थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसको हाथ से अच्छे से गूंड ले देखिए अब यह कितना मुलायम हो गया है अब इसके पेड़े कर ले यह पेड़े बड़ी जल्दी सूख जाते हैं अच्छा होगा अगर आप इनको गीले कपडे से ढख ले पेड़े को भी एक बार फिर अच्छे से मल ले अब इसकी रोटी बेल ले चावल का सूखा आटा ही इस्तेमाल करें चलिए रोटी को सेख लेते हैं आपको यह मुलायम सॉफ्ट रोटी कैसी लगी अपना अनुभव शेयर करना मत भूलना और कोई फीड़बेक हो तो प्लीज शेयर कीजिए देखो कैसे फूल रही है अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरी अगली रेसिपी देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हाँ बैल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलना ताके आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आए तो चलिए फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में तब तक के लिए नमस्ते